सो नमस्कार दोस्तों, technical boss में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, कहीं आपका मोबाइल हैक तो नहीं किया जा रहा है किसी स्पाईवेयर के द्वारा, ये आप कैसे पता लगाएंगे? हो सकता है आपका instagram हैक किया गया हो किसी स्पाईवेयर के द्वारा, आपके व्हाट्सएप को हैक किया गया है कोई स्पाई app आपके मोबाइल के अंदर जो है डालकर। ओके, तो हो सकता है कुछ भी हैक करने के लिए आपके मोबाइल में कोई स्पाईवेयर डाउनलोड कर दिया गया है। ओके, और आपको पता भी नहीं है कि आपका मोबाइल हैक हो चुका है। तो आप कैसे पता लगाएंगे कि आपका मोबाइल हैक है? ओके दोस्तों, आज जो मैं आपको तरीका बताने वाला हूँ, इस तरीके से ओके आपके मोबाइल में जितनी भी स्पाई app होगी जो कि कहीं ना कहीं आपके डेटा को चुरा रही होगी, ओके, उन स्पाईवेयर app को आप डिटेक्ट करके उनको अपने मोबाइल से बाहर फेंक सकते हो निकाल कर। ओके, जिससे आपके मोबाइल की जो सिक्योरिटी है वो मेंटेन रहेगी और आपका मोबाइल कभी भी हैक नहीं होगा। ओके, तो इसके लिए आपको क्या करना है, वीडियो को ध्यान से देखना है, ध्यान से समझना है। एक app को डाउनलोड करना है आपको, जिसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसको यूज करना है। यूज कैसे कैसे करना है वो पूरा प्रोसेस मैं इस वीडियो में आपको समझाऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको ये एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है, लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। ओके, इस एप्लीकेशन का नाम है दोस्तों clevgaurd. Okay, clevgaurd application का नाम है। इसको यूज करना बहुत ही सिंपल है, इजी टू यूज app है। एक क्लिक में आप अपने मोबाइल को स्कैन कर सकते हो, स्पाईवेयर को डिटेक्ट कर सकते हो। ओके, इसमें दोस्तों आपको रियल टाइम स्कैनिंग का फीचर मिल जाता है। ओके, मान लीजिए कि आप अपने मोबाइल को यूज कर रहे हैं नॉर्मली। ओके, जैसे आपके मोबाइल में स्पाईवेयर कोई घुसेगा, ओके, स्पाई app जो है कोई डाउनलोड करने की कोशिश करेगा, ओके, तो आपका मोबाइल तुरंत आपको नोटिफिकेशन दे देगा। ओके, जिससे कि आपका जो मोबाइल है वो हैक होने से बच जाए। ओके, आपका डेटा हैक होने से बच जाए। अब थोड़ा ध्यान से पूरे प्रोसेस को समझना। अब दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, प्ले स्टोर से इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है clevgaurd को। लिंक मैंने इसका नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप डिस्क्रिप्शन के लिंक से ही डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करने के बाद आप इसको ओपन कीजिएगा, इस तरीके से एप्लीकेशन ओपन होगी। आप यहाँ पर जो है स्वाइप कीजिएगा, नेक्स्ट कीजिएगा, मीन्स के ओके, यहाँ पर इस पेज पर आएंगे आप, यहाँ पर I agree पर क्लिक करना है और इसके बाद स्टार्ट पर आपको क्लिक जो है कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर आप केवल एक सिंगल क्लिक में अपने पूरे मोबाइल को स्कैन कर सकते हो और साथ ही साथ आप यहाँ पर रियल टाइम प्रोटेक्शन का फीचर भी आपको मिलता है। रियल टाइम प्रोटेक्शन भी आप जो है अपने मोबाइल में कर सकते हो। अब चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। ओके, app ऑडिट का ऑप्शन भी मिलता है। app ऑडिट को कैसे यूज करेंगे वो भी अभी आपको बताऊंगा। सबसे पहले आपको बता दूं, यदि आपके मोबाइल में कोई स्पाईवेयर है, ओके, आप उसको डिटेक्ट करना चाहते हैं तो आप कंप्लीटली स्कैन पर क्लिक करेंगे। ओके, स्कैन पर जैसे क्लिक करेंगे ये जो है कुछ परमिशन मांगेगा, इसको आप अलाउ करेंगे। अलाउ करने के बाद यहाँ पर अलाउ करेंगे। ओके, अब दोस्तों फाइनली आप स्कैन पर क्लिक करेंगे। अब आप देख सकते हो इसने स्कैन करना हमारे मोबाइल को स्टार्ट जो है कर दिया है। अब दोस्तों जितना ज़्यादा आपके मोबाइल में डेटा होगा उतना ज़्यादा ही ये टाइम लेगा। ओके, लेस डेटा रहेगा तो जो है लेस ही टाइम यहाँ पर आपका लगेगा। ओके, तो थोड़ा वेट करना है जब तक ये फुल स्कैन ना हो। स्कैन हो चुका है आपके सामने, बहुत ही फास्ट स्कैन हुआ है मेरा। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हो जो स्कैन रिजल्ट है वो आ गया है थ्री प्रॉब्लम फाउंड, यानी कि मेरे मोबाइल में तीन ऐसी app है ये वाली, ये मेरे मोबाइल को स्पाई कर सकती है। ओके, अब यहाँ पर आपको लग रहा है जैसे रियलमी लिंक है, ये मुझे पता है। ओके, ये मेरे लिए कोई यूजफुल app नहीं है और यदि ये मुझे स्पाई कर रही है तो मैं इसको डेफिनेटली डिलीट अपने मोबाइल से करूँगा। यहाँ पर ट्रू कॉलर दिखा रहा है, ट्रू कॉलर पर यदि आपको विश्वास है ओके कि मेरे लिए कोई है, ऐसी app नहीं है, ये तो मैं यूज करता हूँ, ओके, तो आप यहाँ से इसको इग्नोर पर क्लिक करके इसको जो है वाइट लिस्ट में ऐड कर सकते हो। अब ये दो app है, इनका आपको पता है कि ये खतरनाक एप्लीकेशन है, ये स्पाई कर रही है क्योंकि इस एप्लीकेशन ने हमें बताया, तो आप इसको फिक्स करेंगे। ओके, और यहाँ पर दोस्तों करेंगे clear all app data including save filter. Okay, यहाँ पर आप जो है ओके पर क्लिक करेंगे। अब जैसे आपने ओके पर क्लिक किया, अब क्या होगा, ये जो app होगी ये जो है आपका मोबाइल इनको डिलीट कर देगा। और यहाँ पर your device is secure, activate real time protection to keep your device safe. Okay, यहाँ पर इसने हमें बताया कि आपका डिवाइस सिक्योर हो चुका है, लेकिन रियल टाइम प्रोटेक्शन भी आप एक्टिवेट कर लीजिए जिससे कि आपका मोबाइल हर टाइम सेफ रहे। तो यहाँ पर बैक करेंगे और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा, आप देख सकते हो रियल टाइम प्रोटेक्शन। ओके, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, ओके, इसको करेंगे आप प्रोसीड, यहाँ पर करेंगे अलाउ, और इसके बाद जो है आप क्या काम करेंगे, बैक यहाँ से आ जाएंगे। ओके, अब जो आपका रियल टाइम होगा, यहाँ पर देख सकते हो रियल टाइम प्रोटेक्शन है, ये हमारा ऑन जो है हो चुका है। अब यदि हमारे मोबाइल में किसी भी टाइम कोई भी वायरस घुसने की कोशिश करेगा तो हमें तुरंत नोटिफिकेशन मिलेगा और हम उस पर एक्शन ले लेंगे, मोबाइल को स्कैन करके उसको यहाँ से डिलीट कंप्लीटली कर देंगे। इसी तरीके से यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है दोस्तों app ऑडिट का। ओके, आप पर्टिकुलर एक एक एप्लीकेशन को ऑडिट कर सकते हो, वो किस तरीके से, जैसे यहाँ पर कॉल लॉग्स की किस किस एप्लीकेशन को आपने परमिशन दी हुई है, कॉन्टैक्ट की किस किस एप्लीकेशन को दी हुई है, एसएमएस की किसको दिया हुआ है, कैमरा कौन कौन से एप्लीकेशन आपके यूज करते हैं। ओके, जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, क्या इन एप्लीकेशन में से कोई ऐसी एप्लीकेशन है जिसके बारे में आपको नहीं पता है, आप यूज नहीं करते हैं, फिर भी आपने उसको कैमरे की परमिशन को ऑन किया हुआ है, इसका मतलब है कि ये एप्लीकेशन आपका कैमरे को हैक करके बैठी हुई है, इसमें स्पाईवेयर जो है हो सकता है। तो आपको उसी तरीके से अपने मोबाइल की एक एक एप्लीकेशन पर आप आकर ऑडिट कर सकते हो, परमिशन वाइज और यहाँ पर app वाइज भी। ओके, जैसे ये कनेक्टर app है, ये मेरे लिए मुझे नहीं पता ये कैसी app है, तो मैं यहाँ पर क्लिक करके इसको डायरेक्ट इंस्टॉल जो है कर सकता हूँ। ओके, क्योंकि ये एप्लीकेशन मेरे लिए सेफ नहीं है दोस्तों। ओके, तो आप app वाइज और परमिशन वाइज यहाँ पर अपने app को ऑडिट भी कर सकते हो। बाकी आप कंप्लीटली स्कैन कर सकते हो केवल एक क्लिक पर जो है क्लिक करने के बाद। यहाँ पर आप वापस से आकर स्कैन रिजल्ट पर क्लिक करके जो पीछे हमने स्कैन किया वो रिजल्ट पे आप यहाँ पर आकर चेक जो है कर सकते हो। ओके, तो कुछ इस तरीके का आपको जो है मिल जाता है।
तो दोस्तों इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से अपने मोबाइल के स्पाईवेयर को बाहर निकाल सकते हो और अपने मोबाइल को रियल टाइम प्रोटेक्शन जो है दे सकते हो। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, कुछ ना सीखने को मिला होगा। ओके, अब दोस्तों मैं बता दूं आपको जाते जाते एप्लीकेशन का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, डाउनलोड करना और उसको यूज करना बहुत ही बेस्ट app है। ओके, तो ये था इस वीडियो में। सो नमस्कार दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।